अस्सलामुअलैकुम। रेसिपी हब में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ chicken angaara, जिसके लिए मैंने यहाँ पे 600 ग्राम्स चिकन लिया है। ये विद बोन चिकन है, मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। एक कप मैंने यहाँ पे दही लिया है, इसे अच्छे से फेंट लिया है। दो टीस्पून मैंने यहाँ पे गरम मसाला पाउडर लिया है। इसी के साथ साथ यहाँ एक टीस्पून मैंने काली मिर्च का पाउडर भी लिया है। एक टीस्पून मैंने यहाँ पे कसूरी मेथी लिया है। चार टीस्पून कोरिएंडर पाउडर यानी कि धनिया पाउडर। दो टेबलस्पून भर के मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है। नमक और यहाँ पे मैंने ऑरेंज रेड फ़ूड कलर लिया है, ये ऑप्शनल है। Red chilli powder, turmeric powder और यहाँ पे मैंने पाँच टमाटर को अच्छे से प्यूरी कर लिया है। सबसे पहले हम चिकन का मैरिनेशन प्रिपेयर करेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पे एक बोल ले लिया है। इसमें मैं इस टमाटर की प्यूरी को ऐड कर दूँगी। साथ ही साथ जो जिंजर गार्लिक पेस्ट हमने लिया था वो भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये सारे मसाले आप अपनी चिकन की क्वांटिटी पे जो है कम या ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं। जो दही हमने लिया था वो भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अब जो स्पाइस पाउडर्स हैं, जैसे कि टर्मरिक पाउडर, मैं इसमें half teaspoon turmeric powder add करूँगी और चार टीस्पून मैं इसमें कोरिएंडर पाउडर ऐड करूँगी। अब मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगी, तकरीबन दो टीस्पून। ये तीखी वाली जो है लाल मिर्च का पाउडर है। और गरम मसाला पाउडर भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। काली मिर्च का पाउडर, कसूरी मेथी और अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार। तो कुल मिलाकर हमें सारे मसाले जो हैं इसमें ऐड कर लेने हैं और इसे अच्छे से अब हम मिक्स कर लेंगे। तो ये हो जाएगा हमारी चिकन का मैरिनेशन। तो अच्छे से सारे मसालों को मैं कंबाइन कर रही हूँ। मेक श्योर कीजिए कि सारे मसाले अच्छे से मिल जाएँ।
अब मैं इसमें orange red food colour add कर दूँगी। ये ऑप्शनल है, लेकिन इससे एक बहुत ही अच्छा रंग जो है इस ग्रेवी का आता है। आप अगर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यूज़ कर रहे हैं तो उससे भी बहुत अच्छा रंग इसमें आ जाएगा। मैंने यहाँ पे दो पिंच जो है कलर के ऐड किए हैं। इसे भी अच्छे से मिक्स करके हम जो चिकन है वो इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से चिकन को हम मैरिनेट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे जो चिकन के पीसेस हैं वो मीडियम ही रखे हैं। तो अब अच्छे से हाथों की मदद से हम इस चिकन के ऊपर इस मसाले को रब कर लेंगे। अच्छे से इस मैरिनेट में हम चिकन को मिक्स कर देंगे। और इस चिकन को हमें तकरीबन दो से तीन घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रखना है। जितनी देर आप रखेंगे, उतना ही ज़्यादा मसालेदार ये चिकन बनकर तैयार होगा। तो अब हम इसे रेफ्रिजरेटर में दो से तीन घंटे के लिए रख देंगे। अगर आपके पास वक्त कम है तो आप एक घंटा तो कम से कम इसे ज़रूर मैरिनेट कीजिएगा। दो से तीन घंटे होने के बाद अब हम इस चिकन को पकाएँगे। तो इसके लिए यहाँ पे एक बर्तन में मैं ऑयल ऐड करूँगी। ये नॉर्मल सनफ्लावर ऑयल है। तीन टेबलस्पून भर के मैंने इसमें ऑयल ऐड किया है। हम ज़्यादा ऑयल नहीं ऐड करेंगे क्योंकि चिकन में जो हमने दही वगैरह ऐड किया है तो उससे भी काफ़ी ज़्यादा ऑयल जो है वो रिलीज़ होगा। तो अब हम इस मैरिनेटेड चिकन को इस ऑयल में ऐड कर देंगे। चिकन के पीसेस को हम इस मैरिनेशन से निकालते जाएँगे और इस ऑयल में हम ऐड करते जाएँगे। Chicken angaara बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है। जो भी इसमें वक्त लगता है वो सिर्फ मैरिनेशन का है। तो अगर आप इसे पहले से मैरिनेट कर कर रख देंगे तो इसके बनने में बहुत ज़्यादा देर नहीं लगेगी। चिकन को ऐड करने के बाद मैंने थोड़ा सा मैरिनेशन भी इसमें ऐड कर दिया है और थोड़ा मैंने बचा लिया है। वो हम चिकन को हाफ कुक करने के बाद ऐड करेंगे। तो अब हम इस चिकन को जो है ढककर अच्छे से पकने तक हम इसे ढककर पकाएँगे। तो यहाँ पाँच से छः मिनट बाद आप देख सकते हैं कि चिकन किस तरह से पकने लगा है। इसने अपना पानी भी जो है वो रिलीज़ कर दिया है चिकन ने। तो एकदम जो ये ग्रेवी है एकदम से पतली हो चुकी है। अब हम इसे एक अच्छा सा स्टर करेंगे और फिर से इसे हम ढककर पकने के लिए रख देंगे क्योंकि चिकन का अभी गलना बाकी है। तो बस एक स्टर हम इसे देंगे और इसे हम फिर से पकने के लिए रख देंगे।
यहाँ पे तीन से चार मिनट बाद जब मैंने इसे ओपन किया है तो ये अच्छे से कुक हो चुका है। तो जो बचा हुआ मसाला है वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। तो पहले वाला जो हमने मसाला ऐड किया था वो अच्छे से पक चुका है।
इस मसाले को हमने दो बैचेस में इसलिए डाला है क्योंकि अगर हम पहली ही बारी में सारे मसाले को ऐड कर देंगे तो ये जो ग्रेवी है वो बहुत ज़्यादा रनी हो जाएगी। इसीलिए जब पहले चिकन अपना पानी रिलीज़ करेगा और अच्छे से चिकन और वो मसाला पक जाएगा तो हम ये बचा हुआ मसाला जब ऐड करेंगे तो जो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी है वो बहुत ज़्यादा परफेक्ट बनकर आएगी। तो बस इस मसाले को भी मैंने ऐड कर दिया है। अच्छे से इसे मिक्स करके अब हम फिर से ढककर चिकन को पूरी तरह से गलने तक हम पकाएँगे। तो इसके लिए हमें लगेंगे तकरीबन छः से सात मिनट। तो अब आप देख सकते हैं कि ऑयल जो है वो अच्छे से रिलीज़ हो रहा है। आप इसके साइड्स में देख सकते हैं कि ऑयल जो है वो अब रिलीज़ होना स्टार्ट हो चुका है और चिकन भी जो है वो अच्छे से गल चुकी है। मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ कि कितने अच्छे से जो हमारी चिकन है वो गल चुकी है। तो आप देख सकते हैं जो हमारी चिकन है वो अच्छे से गल चुकी है। तो हमारी जो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी है वो भी हमारे मुताबिक परफेक्ट आई है। अगर आपकी ग्रेवी बहुत ज़्यादा रनी है तो आप एक टीस्पून मैदे को पानी में अच्छे से घोल लें और उसे ऐड कर दीजिए तो ग्रेवी जो है थिक बन जाएगी। यहाँ पे मैंने दो ग्रीन चिलीज़ को स्लिट करके इसमें ऐड कर दिया है एक एक्स्ट्रा फ्लेवर और कलर के लिए। तो बस अब हमारी chicken angaara जो है वो बिल्कुल बनके तैयार है। इसकी ग्रेवी भी परफेक्ट बनी है, जिससे हम इसे राइस में भी खा सकते हैं और पराठे के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने दो चारकोल के पीसेस को गर्म करने के लिए रख दिया है और जैसे ही वो गर्म होंगे तब एक बोल में हम इस चारकोल के पीसेस को ऐड कर देंगे और इसके ऊपर हम ऑयल ऐड करके इस chicken angaara को एक स्मोक का फ्लेवर देंगे और इसे हम तब तक ढके रखेंगे तब तक जब तक ये सारा स्मोक जो है वो ख़त्म हो जाए। तो अब आप देख सकते हैं कि हमारी chicken angaara जो है वो बिल्कुल बन के तैयार है। तो अब हम इसे डिश आउट कर लेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ नज़दीक से कि इसकी ग्रेवी की कंसिस्टेंसी कितनी परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। बहुत ज़्यादा रनी भी नहीं और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं। और चिकन भी बहुत अच्छे से गल चुकी है, मसाले भी एकदम से परफेक्ट है। नमक आप बाद में चेक कर लीजिए, क्योंकि जब हमने मैरिनेट किया था तब हमने नमक ऐड किया था। तो जब ये पकने लगे चिकन तो अब आप जो है नमक चेक करके एडजस्ट कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ आप लोगों से एक नई वीडियो के साथ। Thank you.